Concrete technology अध्याय एक, परिचय। Concrete, सबसे पहले हमें समझना है कि Concrete कहते किसे हैं। बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन साइट पर या अपने आसपास हम सबने देखा होगा कि गिट्टी, बालू, cement और पानी को मिक्सचर मशीन में डालते हैं और अच्छे से मिक्स करते हैं। अच्छे से मिक्स होने के बाद जो मटेरियल हमें प्राप्त होता है उसे Concrete कहते हैं। Concrete और mortar में अंतर। यहाँ ध्यान देना है कि यदि गिट्टी को नहीं मिलाएंगे तो उसे Concrete नहीं कह सकते, उसे mortar या मसाला कहेंगे। यदि Concrete को फार्मूला के रूप में लिखा जाए तो वह इस प्रकार होगा, गिट्टी प्लस बालू प्लस cement प्लस पानी बराबर Concrete. Concrete के महत्वपूर्ण घटक, यहाँ cement और पानी सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। गिट्टी और बालू को Concrete के आयतन में वृद्धि करने के लिए मिलाया जाता है, इसलिए इन्हें मिलावा कहते हैं। गिट्टी का आकार बड़ा होता है इसलिए इसे मोटा मिलावा कहते हैं, जबकि बालू महीन होता है इसलिए इसे महीन मिलावा कहते हैं। Concrete technology में क्या अध्ययन किया जाता है? Concrete technology में हम Concrete के मटेरियल साइंस के बारे में बातें करते हैं। Concrete technology का महत्व, Concrete के घटक जैसे गिट्टी, बालू, cement और पानी एक साथ होने पर एक दूसरे पर क्या प्रभाव डालते हैं, यह समझना बहुत ज़रूरी है। उनके व्यवहार को समझने के बाद ही बेहतर और अधिक ठोस Concrete का निर्माण किया जा सकता है। Concrete technology हमें इस लायक बनाता है कि हम अलग-अलग परिस्थिति में Concrete के अलग-अलग व्यवहार का सही अनुमान लगा सकते हैं। Concrete technology का फोकस एरिया क्या है? Concrete technology को दो हिस्से में रखकर अध्ययन किया जाता है। एक हिस्से में Concrete के सभी घटकों जैसे cement, पानी, बालू, गिट्टी, अधिमिश्रण इत्यादि का अध्ययन किया जाता है, जबकि दूसरे हिस्से में Concrete के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। Cement, Concrete में सबसे महत्वपूर्ण घटक है cement, इसलिए हम सबसे पहले cement और उसके उत्पादन के बारे में अध्ययन करेंगे। अध्याय दो, cement. Cement शब्द का मतलब होता है चीज़ों को एक दूसरे से जोड़ना। Concrete में cement भी यही कार्य करता है। यह Concrete के सभी घटकों को एक दूसरे से ज्वाइन कर देता है।
आज के समय में हम जो Cement सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं वह है पोर्टलैंड Cement. यह Cement जमने के बाद यूनाइटेड किंगडम के पोर्टलैंड में पाए जाने वाले लाइमस्टोन पत्थर की तरह बन जाता है, इसलिए इसे पोर्टलैंड के नाम से पहचान मिल गया। पोर्टलैंड Cement के इस नाम को सबसे पहले जोसेफ आस्पडिन ने उल्लेख किया था, इसलिए इन्हें पोर्टलैंड Cement का आविष्कारक भी माना जाता है। Cement से पहले, Cement के विकास से पहले भी हम निर्माण कार्य करते थे। उस समय बंधक पदार्थ के रूप में प्राकृतिक पदार्थ जैसे चूना, गारा आदि इस्तेमाल में लाते थे। Cement के लिए कच्चे पदार्थ चूना, चूना पत्थर से प्राप्त किया जाता है। चूना पत्थर कैल्शियम कार्बोनेट होता है और गारा मृत्तिका या क्ले होता है। आज के समय में Cement का निर्माण भी इन्हीं पदार्थों से किया जाता है। Cement निर्माण के लिए हमें मुख्यतः दो प्रकार के कच्चे पदार्थ चाहिए। एक है चूनामय पदार्थ और दूसरा है मृत्तिकामय पदार्थ। वे पदार्थ जिनसे हमें कैल्शियम ऑक्साइड अर्थात चूना प्राप्त हो उसे चूनामय पदार्थ कहते हैं, और वे पदार्थ जिनसे हमें सिलिका, एल्यूमिनियम और आयरन तीनों प्राप्त हो उसे मृत्तिकामय पदार्थ कहते हैं। चूनामय तथा मृत्तिकामय पदार्थ लाइमस्टोन, मार्ल, कैल्साइट, समुद्री खोल इत्यादि से हम चूनामय पदार्थ प्राप्त करते हैं। कैल्साइट ऐसा सेडिमेंट्री रॉक जो समुद्री जीवों के हड्डियों से बना है, उसमें कैल्साइट सामान्यतः पाया जाता है। मार्ल ऐसा सेडिमेंट्री रॉक जिसमें कैल्शियम कार्बोनेट और मृत्तिका अर्थात क्ले दोनों हो उसे मार्ल कहते हैं। झील की तलछटी में पाए जाने वाले रॉक में मार्ल सामान्यतः पाया जाता है। समुद्री जीवों का खोल कैल्शियम कार्बोनेट का अच्छा स्रोत होता है। क्ले सबसे अच्छा मृत्तिकामय पदार्थ है जिसमें सिलिकॉन, एल्यूमिनियम और आयरन तीनों पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। Cement का उत्पादन। Cement का उत्पादन Cement फैक्ट्री में होता है। सबसे पहले कच्चे पदार्थ जो कि खदानों से निकाल करके कंपनी में आया है, अर्थात चूनामय पदार्थ और मृत्तिकामय पदार्थ को अलग-अलग पीसा जाता है, जिससे वह पाउडर में बदल जाए। अब उसे उचित अनुपात में मिलाकर घूर्णी भट्टी में एक सिरे से डाला जाता है। घूर्णी भट्टी घूर्णी भट्टी 30 से 70 मीटर लंबी और 5 से 6 मीटर व्यास की भट्टी है, जो बहुत धीरे-धीरे घूमती रहती है।
प्री हीटिंग भट्टी में डालने से पहले मटेरियल को 700 से 800 डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है, जिससे मटेरियल की नमी पूरी तरह खत्म हो जाए। इस प्रोसेस को प्री हीटिंग कहते हैं। Cement उत्पादन की विधियाँ। पहले Cement का उत्पादन दो विधियों से किया जाता था, एक थी गीली विधि और एक सूखी विधि। जब कच्चे मटेरियल में लगभग 20 प्रतिशत या इससे भी अधिक पानी हो, तब गीली विधि अपनाई जाती थी, अन्यथा सूखी विधि। गीली विधि। गीली विधि में कच्चे मटेरियल को अच्छे से मिलाने के लिए मटेरियल में और पानी मिलाकर घोल बना लेते थे, फिर उन्हें उचित अनुपात में मिलाकर भट्टी में जलाया जाता था। इस विधि में घोल को सुखाने में ही बहुत ऊर्जा नष्ट हो जाती थी, इसलिए आजकल लगभग सभी फैक्ट्रियों में सूखी विधि अपनाई जाती है। अपने देश में अब सिर्फ सूखी विधि का प्रयोग किया जा रहा है। यदि लाइमस्टोन गीला है तो सेमी वेट अर्थात अर्ध गीला विधि प्रयोग में लाई जाती है। सूखी विधि। सूखी विधि में कच्चे पदार्थ को पाउडर के रूप में उचित अनुपात में मिलाकर भट्टी में जलाया जाता है। सूखी विधि में गीली विधि की तुलना में लगभग आधी ऊर्जा ही लगती है। कैल्शियम कार्बोनेट का डीकार्बोनेशन। मटेरियल को भट्टी में इसलिए डाला जाता है जिससे कैल्शियम कार्बोनेट कैल्शियम ऑक्साइड में बदल जाए। लगभग 800 से 900 डिग्री सेल्सियस के बीच कैल्शियम कार्बोनेट का डीकार्बोनेशन होता है। इसे निम्न तरीके से समझ सकते हैं। Calcium carbonate at 800 to 900 degree Celsius gives calcium oxide plus carbon dioxide. भट्टी के अंदर रिएक्शन। भट्टी में मौजूद calcium oxide, silicon oxide, aluminium oxide, iron oxide इतने उच्च तापमान पर एक्टिवेटेड अवस्था में होते हैं और आपस में अभिक्रिया करके नए कंपाउंड को क्रिस्टल, नए कंपाउंड के क्रिस्टल बनाते हैं। बोग कंपाउंड 1000 डिग्री सेल्सियस तक ज़्यादातर कंपाउंड बनने लगते हैं। वे कंपाउंड निम्न हैं: Tricalcium silicate C three S, dicalcium silicate C two S, tricalcium aluminate C three A, tetracalcium aluminoferrite C four A F. उपर्युक्त चारों को बोग कंपाउंड कहते हैं। 1100 से 1200 डिग्री सेल्सियस के बीच डाई कैल्शियम सिलिकेट पूरी तरह बन जाता है। लगभग 1350 डिग्री सेल्सियस पर ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट और टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेराइट के क्रिस्टल तरल अवस्था में आ जाते हैं। इनके मेल्ट होते ही डाई कैल्शियम सिलिकेट ट्राई कैल्शियम सिलिकेट में बदलने लगता है। संभवतः 1450 डिग्री सेल्सियस पर ट्राई कैल्शियम सिलिकेट पूरी तरह बन जाता है।
क्लिंकर को ठंडा करना। इसके बाद मटेरियल को भट्टी से बाहर लाया जाता है। भट्टी से बाहर आने वाले मटेरियल का तापमान 1450 डिग्री सेल्सियस होता है। यदि इसे धीरे धीरे ठंडा होने दिए जाए तो बहुत बड़े बड़े क्रिस्टल बन जाएँगे। इससे बचने के लिए इसे बहुत तेज़ी से ठंडा करना पड़ता है, जिससे बहुत महीन क्रिस्टल बने। क्लिंकर की पिसाई। अब इस क्लिंकर को पीसना है। इसे पीसते समय इसमें जिप्सम मिलाया जाता है। जिप्सम कैल्शियम सल्फेट होता है। यदि जिप्सम ना मिलाया जाए तो cement में पानी मिलाने के कुछ ही मिनट में cement कठोर होने लगेगा, जबकि सांचे में mortar या Concrete को ढालने के लिए कम से कम 30 मिनट की आवश्यकता होती है। इसलिए क्लिंकर पीसते समय इसमें इतना जिप्सम मिलाना चाहिए कि 30 मिनट से पहले cement कठोर ना होने पाए। क्लिंकर की पिसाई सामान्यतः ट्यूब मिल में किया जाता है। क्लिंकर को इतना बारीक पीसना चाहिए जिससे एक किलोग्राम cement का सतही क्षेत्रफल लगभग 300 वर्ग मीटर हो जाए। Cement का सतही क्षेत्रफल जानने के लिए ब्लेंस विधि या टर्बिडीमीटर विधि उपयोग में लाई जाती है। Cement का कंपोजिशन। Cement में चार प्राइमरी ऑक्साइड होते हैं, calcium oxide, silicon oxide, aluminium oxide, iron oxide. इसके अलावा मैग्नीशियम, सल्फर, सोडियम, पोटेशियम के ऑक्साइड भी कुछ हद तक पाए जाते हैं। कैल्साइट और लाइमस्टोन में डोलोमाइट भी होता है, वहीं से मैग्नीशियम ऑक्साइड Cement में आ जाता है। Cement के फाइनल स्टेज में जिप्सम मिलाया जाता है, उससे एल्कली, सल्फेट ऑक्साइड आदि आ जाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक जो हम लोग देखेंगे, Cement का क्लासिफिकेशन, Cement का हाइड्रेशन, Cement के हाइड्रेशन का प्रोडक्ट। इसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर आएगा वो है एग्रीगेट यानी मिलावा। Thanks for watching, like, share, subscribe, join Telegram channel for more study material. Thanks again.